नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं 30 सितंबर 2020 आज आपके पूरे दिन का हाल लेकर, यानी dainik rashifal लेकर, वार के स्वामी बुद्धदेव को नमन कर चलिए राशिफल का एक कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं। बात करेंगे सबसे पहले आज के पंचांग की। आज बुधवार है, अधिक आश्विन मास, शुक्ल पक्ष की आज चतुर्दशी तिथि है, पूर्वा भाद्रपद नक्षत्र है, गंडयोग गरकर्ण है। बात हो गई पंचांग की। चंद्रमा आज कुंभ राशि में रात्रि में आठ बजकर के सैंतीस मिनट तक रहेंगे और इसके पश्चात मीन राशि में प्रवेश कर जाएंगे। राहुकाल दोपहर बारह बजे से दोपहर एक बजकर के तीस मिनट तक का होगा। जैसा कि आप सभी जानते हैं, कोई भी नया कार्य राहु काल में प्रारंभ नहीं करना चाहिए। चर्चा जारी है जन्म नक्षत्र की। किस नक्षत्र में आपने जन्म लिया है, आज किस नक्षत्र की बारी है, ये बस थोड़ी ही देर में जानेंगे दिव्य महाप्रयोग में। दिव्य महाप्रयोग की बात करेंगे, लेकिन उससे पूर्व बात कर लेते हैं ग्रह स्थितियों की। मंगल मेष राशि में संचरण कर रहे हैं तो वहीं राहु वृषभ राशि में, शुक्र का संचरण सिंह राशि में जारी है, सूर्य कन्या राशि में संचरण कर रहे हैं, बुध का संचरण तुला राशि में और केतु वृश्चिक राशि में संचरण कर रहे हैं, देवगुरु धनु राशि में, शनिदेव मकर में है, कुंभ में चंद्रमा का संचरण जारी है। तो यह है ग्रह स्थिति। इन्हीं ग्रह स्थितियों के आधार पर आज मैंने आपके पूरे दिन का हाल तैयार किया, यानी dainik rashifal तैयार किया है। वो नए दर्शक जो मेरे इस राशिफल के कार्यक्रम को आज पहली बार देख रहे हैं उनके लिए बता दूं, यह राशिफल आपके जन्म राशि के आधार पर है, यानी आपकी जन्म कुंडली में चंद्रमा जिस राशि में बैठे हैं वही आपकी जन्म राशि है। और आप अपने जन्म राशि के बारे में नहीं जानते तो फिर आप अपने प्रचलित नाम राशि के आधार पर इस राशिफल को देख सकते हैं। आज हमारी चर्चा शतभिषा नक्षत्र को लेकर के होने वाली है। अगर आपका जन्म शतभिषा नक्षत्र में हुआ है तो मैं ये कह सकता हूं कि मैं जो भी ये नक्षत्र का प्रभाव आपके ऊपर बताने जा रहा हूं वो शत प्रतिशत घटित होगा।
राहु का प्रभाव है इस नक्षत्र पर, तो शनिदेव की राशि का भी प्रभाव निसंदेह विचारणीय है। यह नक्षत्र प्रसिद्ध किस्म के होते हैं। शतभिषा नक्षत्र के लोग जीवन काल में उन्हें प्रसिद्धि प्राप्त होती है। सत्यवादी होते हैं, बुद्धिमान और होशियार तो होते ही हैं, सफल होते हैं जीवन काल में, और विशेषकर शत्रु विजेता और शत्रुओं से भी सम्मान प्राप्त करने वाले होते हैं। सरकार से ऐसे लोग सम्मान प्राप्त करने वाले होते हैं, सत्यभाषी होते हैं, परंतु कुछ इनके अंदर ग्रह स्थितियों के कारण, राहु और शनि के प्रभाव के कारण कुछ व्यसन भी आ जाता है, और वो पहला व्यसन है जुआ, सट्टा, लॉटरी। इनमें इनकी दिलचस्पी बहुत ज्यादा होती है, साहसी बहुत ज्यादा होते हैं, इसलिए रिस्क भी जीवन काल में खूब लेते हैं। शांत स्वभाव के होते हैं, कठोर और निडर होते हैं। शतभिषा नक्षत्र के लोग ज्योतिष प्रेमी होते हैं। एक छोटी सी कमी और भी है, दूसरों का माल कैसे हड़पना है इसकी इच्छा भी इनके मन में बनी रहती है। यानी कहीं ऐसा दिखाई पड़ जाए तो उस पे अपनी दृष्टि बनाए रखेंगे। गुप्त विद्याओं के ज्ञाता होते हैं, मैं कह सकता हूं कि उच्च कोटि के ज्योतिषी भी होते हैं, कई भाषाओं के जानकार, और इनके जीवन काल में कुछ रोग विशेष होता है, हड्डियों का इन्हें रोग विशेष रूप से होता है। संभवतः जीवन काल में ऐसे लोगों के काद फ्रैक्चर होती ही है, या यूं कहें कि घुटनों में, जोड़ों में दर्द हो जाए या पैर में फ्रैक्चर आए, इसकी संभावना अवश्य घटित होती है। जीवन काल में अपने 28वें वर्ष के बाद ये बेहद शीघ्र गति से सफलता की ओर अग्रसर होते हैं। निसंदेह चीजें इनको जीवन काल में विलंब से मिलती है और कई बार इनके भटकाव के कारण भी इनको जीवन काल में देरी देखने को मिलती है, लेकिन फिर भी 28वें वर्ष के बाद अगर ये लग जाएं तो निसंदेह बेहद सफल होते हैं। चलते हैं राशिफल की ओर, बात करेंगे राशियों के क्रम में। पहली राशि मेष राशि के जातकों के लिए आज का दिन अच्छा है, बढ़िया है आज आपका दिन। अपनी योग्यता का लाभ उठाते हुए धन अर्जन करने में आप लगिए। धन लाभ प्राप्त करने के लिए अगर आप प्रयत्न करते हैं तो प्रबल संयोग बन रहा है। बात करें अगर हम विद्यार्थियों की, तो अगर आप मेष राशि के हैं तो विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत बढ़िया है। शिक्षा के क्षेत्र में कुछ बड़ा करने का, नया करने का अवसर आपको मिलेगा। अगर शिक्षा के क्षेत्र में कुछ बदलाव करने की सोच रहे हैं, अपने पाठ्यक्रम में कुछ बदलाव करने की सोच रहे हैं, तो किसी जानकार की राय लेकर के या अपने शुभचिंतक के, अपने शिक्षक की राय लेकर के ये बदलाव आप कर सकते हैं। आप बस आगे बढ़ते चले जाइए, लोग आपके बारे में क्या सोच रहे हैं इसकी परवाह आज आपको नहीं है, न करनी है। बस अपने बारे में सोचिए, अच्छा सोचिए। प्रेम संबंध में आज मतभेद की संभावना दिखाई पड़ रही है। प्रेमियों को जरा सावधान रहने की सलाह देता हूं, लेकिन वो प्रेमी जो अपने भविष्य को लेकर के सोच रहे हैं, यानी प्रेम संबंध को विवाह में तब्दील करना चाहते हैं, तो योजना बनाइए, ये सही समय है और योजना बना करके अपने प्रेम संबंध को विवाह में तब्दील करने में लग जाइए। आज जरूरत पड़ने पर सभी तरह से आपको किसी न किसी से सहयोग मिलता रहेगा, दोस्तों से सहयोग प्राप्त होगा, उनकी सलाह आपके काम आने वाली है। सफलता का दिन है। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन बढ़िया दिखाई पड़ रहा है और व्यापारियों के लिए भी दिन आज लाभ के दृष्टिकोण से बहुत श्रेष्ठ है। निवेश अगर आप करते हैं बिल्कुल कर सकते हैं, निवेश में आपको फायदा होगा। बाहर का भोजन आज आपको नहीं करना है, बाहर के भोजन से आज आपको नुकसान हो जाएगा। मसालेदार भोजन, बाहर के भोजन से आप बचिए। अगर आप मेष राशि के हैं तो अपनी सेहत में जरा ख्याल रखिएगा, आज कुछ पुरानी बीमारियां आपको परेशान कर सकती हैं। गुलाब का फूल ले जा करके आज मां भगवती जगदम्बा के मंदिर में अर्पित करिए, फायदा मिलेगा। लकी अंक दो, लकी कलर आपके लिए आज पीला है और जैसा मैंने कहा निवेश आप कर सकते हैं। और वृषभ की बात कर लें तो अगर आप वृषभ राशि के हैं और विद्यार्थी हैं तो अपने करियर पर ध्यान दीजिए, आगे कैसे बढ़ना है इस बारे में विचार करिए, अपनी शिक्षा पर पूरा पूरा ध्यान दीजिए। शिक्षा के क्षेत्र में कुछ बड़ा करने का अवसर आपको मिलेगा, यह समय आपके लिए बहुत बढ़िया है। करियर को मजबूती मिलेगी और आगे भविष्य में कैसे आगे बढ़ना है उसकी रूपरेखा तैयार करिए। व्यापारी हैं और जमीन जायदाद से संबंधित काम करते हैं या आपका काम ही जमीन जायदाद से संबंधित है तो दिन बहुत बढ़िया है। खरीदने वाले हैं तो, बेचने वाले हैं तो दोनों ही मामलों में आपको लाभ मिलेगा। एक और बात, नौकरी पेशा है और कार्यस्थल पर कोई बात बिगड़ गई थी तो बातचीत करने भर मात्र मात्र से सुलझ जाएगी, समस्या का समाधान निकल आएगा, सो बहुत परेशान मत होइएगा। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन अच्छा है, रुका हुआ कार्य आज आपका पूरा होने वाला है। और व्यापारियों के लिए दिन पूर्व में ही बता, बता चुका हूं, बहुत बढ़िया है, रुका हुआ पैसा मिल जाए। बस आज का काम आपको कल पर नहीं टालना, जो करना है आज करिए। और पिता का सहयोग, पिता का आशीर्वाद और पिता से राय अवश्य मांग लीजिएगा। जीवन साथी से आज वैचारिक मतभेद होने की संभावना है, अतः जीवन साथी से बातचीत करते समय जरा सोच समझ करके संभल करके ही बोलिए, संयम बनाए रखिए। प्रेम संबंध में आज थोड़ा तनाव दिखाई पड़ रहा है, वैसे कोई विशेष परेशानी नहीं है। और सेहत के दृष्टिकोण से देखा जाए तो सावधान रहना होगा, सेहत में परेशानी हो सकती है, नींद की कमी या थकान से आप परेशान होंगे, वैसे कोई ऐसा विशेष रोग नहीं है जो चिंता का कारण बने। दूर्वा ले जाकर के गणेश जी के मंदिर में आज अर्पित कर दीजिएगा। लकी अंक आपके लिए आज एक है और लकी कलर आपके लिए आज पिंक है। निवेश आप कर सकते हैं। मिथुन की अगर हम बात करें तो आत्मविश्वास बनाए रखिए, आत्मविश्वास के साथ बढ़ते चलिए, भाग्य आपके साथ है। मन आपका सक्रिय है, जो भी कार्य करना चाहते हैं मन लगा करके दिल से करिए, लाभ अवश्य मिलेगा। कार्य क्षेत्र में अगर प्रगति के दृष्टिकोण से देखें तो दिन बहुत अच्छा दिखाई पड़ रहा है और धन के मामले में कोई रुकावट चली आ रही थी, कोई परेशानी चली आ रही थी, वो दूर हो जाएगी। रुका हुआ कार्य आपका बनने वाला है। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो आज का दिन बहुत ही श्रेष्ठ, खास सभी मामले में सफलता आपको मिलने वाली है।
आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होता हुआ दिखाई पड़ रहा है और किसी भी प्रकार के आप व्यापारी हैं, व्यापार बड़ा या छोटा, लाभ रहने वाला है। नौकरी पेशा है तो जरा सावधान रहिएगा, विशेषकर सरकारी नौकरी में है तो आज जरा सावधान रहिएगा। उच्चाधिकारियों से बहस नहीं करनी है, उच्चाधिकारियों से आज किसी भी तरह से माहौल शांति का ही बना करके रखिएगा। अगर कुछ कहते हैं तो मान लीजिएगा, नहीं तो मुश्किल में पड़ेंगे। तालमेल बिठाने की कोशिश करिए। और प्रेम संबंध के मामले में दिन बड़ा ही खास है। आज प्रेमी की ओर से पहल होने वाली है। अगर किसी से आप प्यार करते हैं, जहां आप नहीं कर पा रहे थे तो सामने से होगा। और विद्यार्थी वर्ग के लिए दिन मिला जुला है, लेकिन सफलता के लिए अगर आप मेहनत करते हैं तो मिला जुला नहीं कहूंगा, फिर बहुत बढ़िया है दिन। दाम्पत्य जीवन भी ठीक। और लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज सफेद। गणेश अथर्व शीर्ष का पाठ अथवा श्रवण आपके लिए फायदेमंद सिद्ध होगा, आज अवश्य कर लीजिएगा। और निवेश करते हैं तो वो भी आज आप करिए। बात हम कर्क की कर लें तो आपको अपना मन खुला बना करके रखना है, उदार बना करके रखना है, औरों के हित की सोचते हुए अपने बारे में सोचिए। कर्क राशि के हैं और विद्यार्थी हैं तो आज मन पढ़ाई में नहीं लगेगा, परेशानियां बनी रहेंगी या कोई ना कोई ऐसी स्थिति घर की बनी रहेगी या माहौल घर का ऐसा बनेगा जिसके चलते आज आप पढ़ाई में मन चाह कर भी ना लगा सकें। तो वहीं नौकरी पेशा है तो कोई परेशानी आज आपको बनी रहेगी, कोई ना कोई बात, कोई चिंता आपको परेशान करती रहेगी। एक बात बता दूं, खुश रहने का प्रयत्न करिए, तनाव को अपने आप से दूर करिए। और परिवार के मध्य कोई समस्या उत्पन्न हो गई है तो सायंकाल आप प्रयत्न करेंगे, सारी समस्या हल हो जाएगी। धैर्य बना करके रखें। जरूरत पड़ने पर किसी मित्र की मदद लें, मित्र की मदद से जो राय मित्र देगा उससे आपको काफी राहत मिलने वाली है। और कार्यस्थल पर अधिकारियों की मदद से आज आपके अधूरे काम पूरे होने वाले हैं। और बात अगर हम व्यापारी वर्ग की कर लें, दिन वैसे तो सामान्य है, परंतु लाभ के अगर दृष्टिकोण से देखें तो कुछ आकस्मिक लाभ की स्थिति दिखाई पड़ रही है। बोलने में जरा संकोच करिएगा, यानी झूठ नहीं बोलना, वाणी पर नियंत्रण रखना है। और जो लोग अविवाहित हैं वो विवाह का प्रस्ताव न भेजें। प्रेम संबंध में आज तूतू मैं मैं होगी, उतार चढ़ाव भरा है दिन। प्रेमी के शक का शिकार आपको होना पड़ सकता है। अगर परिस्थिति बिगड़ी तो प्रेम संबंध टूटेगा भी, यानी ब्रेकअप। सेहत के मामले में सावधानी, पुराने रोग फिर से उभर सकते हैं, सावधान रहिएगा। और आज प्रातःकाल पक्षियों को तीन प्रकार का अन्न, कोई भी तीन प्रकार का अन्न एक में मिला करके दीजिए। लकी अंक आपके लिए तीन, लकी कलर आपके लिए आज पीला। निवेश ना करें। और सिंह राशि के जातकों को बता दूं, सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं तो कार्यक्षेत्र में आज कुछ परेशानियां आएंगी, लेकिन ये बदलाव, परेशानी आपके लिए फायदेमंद साबित होगी आने वाले दिनों में। कोई बड़ा कदम उठाने के लिए सोच रहे हैं तो दिन वैसे तो अनुकूल है, लेकिन जानकार की राय लेकर के। कार्यस्थल पर आज काम ज्यादा रहेगा, आज मेहनत थोड़ी ज्यादा करनी पड़ेगी, काम से पीछे मत भागिएगा। और व्यापारियों को बता दूं, व्यापार में दिन सामान्य से ज्यादा बढ़िया है, सो व्यापार को लेकर के कोई सोच रहे हैं, कोई निर्णय लेने वाले हैं, कोई बड़ा फैसला करने वाले हैं, जरूर करिए।
वाहन इत्यादि खरीदने का अगर मन बना रहे हैं या कोई बड़ी प्रॉपर्टी खरीदने का मन बना रहे हैं तो आगे बढ़िए, कदम आगे बढ़ाइए, सफलता मिलेगी। मैं पुनः बता दूं, व्यापारियों के लिए दिन ठीक है, मिलना जुलना, व्यापार को आगे बढ़ाना, जो भी आप कर रहे हैं करिए, नए अवसर नजर आपको आएंगे। व्यापार में आमदनी के दृष्टिकोण से देखें दिन ठीक है, हालांकि पैसों के मामले में आज विवाद भी आपका होने वाला है। मन को शांत बना करके और तब काम करिए, समस्या दूर रहेगी। दाम्पत्य जीवन सुखद और प्रेम संबंध की अगर बात करें तो प्रेम संबंध में कोई नया निर्णय, कोई बड़ा निर्णय लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं, यानी प्रेम संबंध को विवाह में तब्दील करने की सोच रहे हैं तो कर सकते हैं। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मेहनत करने से पीछे मत हटिएगा, मेहनत से सफलता मिलेगी। सेहत में आज कोई परेशानी नहीं है, सेहत आज आपकी बहुत अच्छी है। लकी अंक आपके लिए एक, लकी कलर आपके लिए आज स्काई ब्लू। निवेश आप जानकार की राय से करिए और आज बस एक छोटा सा काम करिएगा, प्रातःकाल ही गणेश जी के मंदिर में जाकर के गणेश जी की कपूर से आरती करिए और वहीं शीश नवाइए, सारी समस्या, सारे विघ्न, परेशानी दूर हो जाने वाली है। कन्या की बात करें तो आज कुछ अलग ही सोच अपने अंदर आप महसूस करेंगे। आत्मविश्वास, आपकी महत्वाकांक्षा सब चरम पर, लेकिन हर काम में परेशानी, हर काम में विघ्न, हर बनता काम अंत में जाकर के बिगड़ जाए, ऐसी स्थिति उत्पन्न होगी। अगर आपने धैर्य बनाए रखा, कार्यस्थल पर जिम्मेवारियों से आप नहीं भागे तो सफलता आपको अवश्य मिलेगी। गोचर में चंद्रमा की स्थिति आपको हर मामले में परेशान कराने वाली है, लेकिन मेहनत ज्यादा होने वाला है, लेकिन आप पीछे मत हटिएगा, आप अपने कर्म से पीछे मत हटिए, कर्तव्य पथ पर डटे रहिए। और व्यापारियों के लिए देखा जाए तो दिन आज बहुत अनुकूल नहीं है। व्यापार में उतार चढ़ाव बना रहेगा, अनचाहा खर्च आपको परेशान करेगा, हो सकता है कुछ नुकसान भी हो जाए और धन के मामले में आपके द्वारा की गई लापरवाही कोई बड़ा नुकसान कर जाए। किसी को उधार देने वाले हैं तो बिल्कुल मत दीजिए। लव पार्टनर पर आज आपका खर्च अधिक हो सकता है और इसके बावजूद प्रेमी से आज मतभेद की भी संभावना है। दाम्पत्य जीवन वैसे तो सामान्य, लेकिन जीवन साथी की सेहत आपको चिंतित करेगी और विद्यार्थी वर्ग को सफलता न मिलने, सहयोग न मिलने से असफलता का मुंह देखना पड़ सकता है या कहीं ना कहीं निराशा का मुंह देखना पड़ेगा। पेट से संबंधित परेशानी के योग बन रहे हैं, तो जरा खान पान का ध्यान रखिएगा। आज बजरंग बाण का आप तीन बार पाठ करिए, लाभ मिलेगा। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज सफेद है और निवेश आप ना करें। तुला की बात कर लें तो दिन ठीक है, इस दिन का आपको फायदा उठाना चाहिए और किसी भी तरह का कोई पूर्व का छूटा हुआ का, कार्य जो रह गया था, जो पूरा आप नहीं कर पाए थे, आज उसे पूरा कर लेना होगा। संतान की ओर से सहयोग या संतान की उन्नति, सफलता आपको खुश करने वाली है, संतान की ओर से खुशखबरी मिलने वाली है और आपकी योजना भी पूर्णतः सफल होने वाली है।
आलस्य से बचकर बिल्कुल अपने कार्य में लग जाइए, उन्नति के पथ पर अग्रसर हो जाइए। कार्यस्थल पर दिन बहुत बढ़िया है, व्यापारियों के लिए जबरदस्त है आज का दिन, लाभ के योग बन रहे हैं, नए व्यापार की योजना बन रही है। बस बिना सोचे समझे आज किसी से वादा मत करिएगा, नहीं तो मुश्किल हो जाएगी। प्रेम संबंध में आज वैचारिक मतभेद की संभावना दिखाई पड़ रही है और अगर आपने अपने गुस्से पर काबू नहीं रखा तो प्रेम संबंध आज ही टूटेगा। दाम्पत्य जीवन सामान्य और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो मेहनत से पीछे मत हटिए, आज का दिन बहुत बढ़िया है, मेहनत थोड़ी करनी पड़ेगी लेकिन सफलता मिलेगी। आलस्य और थकान भी रहेगा। वैसे सेहत में कोई विशेष परेशानी नहीं। वो लोग जो पेट के रोग से सदैव परेशान रहते हैं उनकी परेशानी आज बढ़ सकती है, सो खान पान का जरा ध्यान रखिए। और आज लाल पुष्प की माला मां भगवती जगदम्बा को जाकर के अर्पित करिए। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए आज सफेद, निवेश आप कर सकते हैं। बात वृश्चिक की कर लेते हैं। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए दिन वैसे तो मिला जुला, लेकिन अपने आप पर नियंत्रण रखकर, मन पर नियंत्रण रखकर आत्मविश्वास के साथ आगे आप बढ़ते हैं तो दिन बहुत बढ़िया हो जाएगा। आपके सारे काम पूर्ण हो जाएंगे। समय जैसा बीत रहा है इसे बस बीतने दीजिए। समय ठीक है, समय को लेकर के कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। कोई भी नया कार्य प्रारंभ करने की सोच रहे हैं, कोई कार्य करना चाहते हैं, बस आपको पहल करनी है, कार्य हो जाएगा। और परिवार के बड़े सदस्य अगर कोई आपको सलाह दे, राय मशवरा आपसे करें, राय दें आपको, सीधा काट देना आपके लिए उचित नहीं है, उनकी बात पर विचार करिए। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन सामान्यतया ठीक है और व्यापारियों के लिए भी दिन शुभ है। निवेश इत्यादि करना चाहते हैं कर सकते हैं, बस जानकार की राय से करिएगा। आज कार्यस्थल पर किसी आपके नीचे के व्यक्ति के कारण थोड़ी परेशानी हो सकती है, यानी कार्यस्थल पर जो आपके अधीनस्थ हैं उनके कारण परेशानी खड़ी हो सकती है। सो सबको मिला करके चलिए, इसी में आपका भला है। प्रेम संबंध के लिए दिन बहुत बढ़िया नहीं दिखाई पड़ता है, अतः कुछ समय के लिए जरा शांत हो जाइए, अपनी भावनाओं को समझिए, नहीं प्रेम संबंध टूट सकता है। और विद्यार्थी वर्ग की बात करूं तो आज मेहनत से ही आपको सफलता मिलेगी, सो मेहनत से पीछे मत हटिएगा। और वो लोग जो पूर्व के किसी पुराने रोग से ग्रसित रहे हैं, जैसे जोड़ों में दर्द इत्यादि या माइग्रेन के रोगी रहे हैं, उन्हें आज परेशान होना पड़ेगा। गंगा जल आज जाकर के शिवजी पर चढ़ाइए, आपको फायदा मिलेगा। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए हल्का हरा है। निवेश आप जानकार की राय से कीजिएगा। और धनु की हम बात कर लें तो हिम्मत बनाए रखनी है, सफलता तो तय है। आप जिस भी मामले में चाहते हैं आपको सफलता मिले, मिल जाएगी। कार्यस्थल पर आपको आपके सहयोगियों का समर्थन, सहयोग मिलता चलेगा। कोई बड़ी जिम्मेवारी आज आपको मिलने वाली है। मिला जुला करके दिन सभी प्रकार से लाभप्रद है। पूरे दिन कार्यस्थल पर समर्थन सबसे आपको मिलता रहेगा, सहयोग मिलता रहेगा। यात्रा की योजना अगर आपने बना रखी है तो पहले उसकी पूरी जानकारी ले लीजिएगा और कोई फेरबदल करना पड़े तो कर लीजिएगा। और व्यापारियों के लिए भी आज का दिन फायदा देने वाला है। आर्थिक पक्ष आपका मजबूत होता हुआ दिखाई पड़ रहा है। कोई राज की बात अगर किसी को बताने वाले थे तो कम से कम आज मत बताइए। और प्रेम संबंध में आज उतार चढ़ाव है, प्रेम संबंध में परेशानी होगी। आपके वाणी के कारण, आपके असहनशीलता के कारण या आपके क्रोध के कारण प्रेम संबंध में परेशानी आएगी। विद्यार्थी वर्ग आज अधिक मेहनत से सफल होंगे और सेहत के मामले में कोई पुराना रोग आपको परेशान कर सकता है। विशेषकर अगर आप शुगर के मरीज हैं तो जरा अपना ख्याल रखिएगा, शाम तक सेहत में परेशानी बढ़ेगी। सफेद पुष्प आज भोलेनाथ को अर्पित करिए, राहत इसी से मिलने वाली है। लकी अंक आपके लिए पांच, लकी कलर आपके लिए आज मेहरून है। और निवेश आप कर सकते हैं जानकार की राय से। मकर की बात कर लेते हैं। मकर राशि के जातकों के लिए आज दिन पहल करने के लिए बहुत बढ़िया है, सफलता दिलाने वाला है दिन। कोई बड़ा कदम उठाने की पिछले कुछ दिनों से सोच रहे थे तो आज अपने दिल की एक बार सुन लीजिए, हिम्मत बनाइए, कदम उठाइए और आगे बढ़ जाइए। जो भी कठिनाई, जो भी समस्या आपके सामने अब तक आ रही थी वो अपने आप खुद ब खुद हल हो जाएगी, खत्म हो जाएगी। समस्या से डरने की आवश्यकता नहीं, सफलता आपको मिलने वाली है। कुछ नया करने की सोच रहे थे, अवश्य करिए। नौकरी पेशा है तो व्यापारी वर्ग दोनों के लिए दिन अनुकूल दिखाई पड़ रहा है। व्यापार में फायदे की स्थिति है। तो इस शेयर मार्केट में आप निवेश करते हैं तो आपको लाभ मिलने वाला है। आज विद्यार्थियों के लिए अगर देखा जाए तो अपने पाठ्यक्रम में बदलाव की आवश्यकता नहीं, बस अपने पाठ्यक्रम में किसी एक विषय पर विषयांतर मत होइए, मन लगाइए, दिन बहुत बढ़िया है। कहीं भी रहिए, बिना सोचे समझे आज बोलना नहीं है, वाणी पर संयम बना करके रखना है। दाम्पत्य जीवन पूरी तरह से सुखमय और प्रेमियों के लिए अगर देखा जाए तो दिन बेहद खास है और विद्यार्थियों के लिए भी दिन सफलता प्रदान करने वाला है। हर हर प्रकार से बस एक जग, एक जगह एकाग्र होकर के मन लगाइए। सेहत में कोई विशेष परेशानी नहीं है, सब कुछ बहुत बढ़िया है। केसर का तिलक अपने माथे पर आज लगा लीजिएगा और लकी अंक आपके लिए दो होगा, लकी कलर आपके लिए आज लाल है। निवेश आप अवश्य करिए। और कुंभ की बात कर लें तो आपके जितने भी काम हैं सब एक एक करके पूर्ण होने वाले हैं। भाग्य आपके साथ है, किस्मत के दरवाजे आपके लिए खुले हुए हैं। हर कार्य समय पर पूरा होने का योग बन रहा है और हर कार्य में आपके साथ के लोग, आपके मित्र, आपके परिवार के सदस्य सहयोगी रहेंगे। नौकरी पेशा और व्यापारी वर्ग दोनों के लिए समय अनुकूल है। वो लोग नौकरी में कुछ बड़ा चाहते हैं कि हो जाए उनके साथ, बड़ा लाभ उनको मिले, होने वाला है। सरकारी नौकरी से जुड़े हुए हैं तो आज का दिन बहुत खास है आपके लिए, इस दिन का लाभ उठाइए। आज पुराने दोस्तों से आपकी मुलाकात या बातचीत हो सकती है। और व्यापारी वर्ग के लिए जैसा मैंने कहा, दिन बेहद शुभ फल प्रदायक है। निवेश करते समय जरा सावधान होकर के और तब निवेश करिए। आज बहस विवाद से दूर रहना है, दूसरों की बातों में नहीं आना, दूसरों के चिकनी चुपड़ी बातों में आकर के आप अपना नुकसान कर बैठेंगे। प्रेम संबंध के लिए दिन बढ़िया, जीवन साथी से सहयोग मिलेगा और विद्यार्थी वर्ग के लिए आज का दिन बेहद खास है। सेहत के दृष्टिकोण से देखें तो कुछ परेशानियां कमर से नीचे के अंगों में कुछ परेशानियां हो सकती हैं, कुछ पीड़ा आपको हो सकती है, या पूर्व से कोई रोग था तो परेशानी आपकी बढ़ेगी। आज भुवन भास्कर को अर्घ्य प्रदान करिएगा, जल में थोड़ा सा कुमकुम चंदन डालकर। लकी अंक आपके लिए आज एक, लकी कलर है आपके लिए आज पीला। निवेश जरूर करिए सावधान होकर के। और मीन के लिए देखा जाए तो दिन बढ़िया है, कार्यस्थल पर भी सब कुछ बढ़िया है। आपके कार्य, कोई भी कार्य जो आप करना चाहते हैं रुकने वाला नहीं है। हालांकि एक बात बता दूं, कोई ना कोई परेशानी, कोई ना कोई कष्ट, संघर्ष, विवाद आज दिन भर आता रहेगा। हालांकि एक बात बता दूं कि एक बार जो आपने ठान लिया कि आपके कौन कौन से कार्य पूर्ण होने हैं या कौन कौन सा कार्य पूरा करना है, आप सब कर लेंगे। बस क्रोध नहीं करना है। व्यय पर अपने नियंत्रण रखिए। यात्रा करने से जरा बचिए। यात्रा आपके लिए समय ना फायदेमंद नहीं होने वाली है। यात्रा का परिणाम सुखद नहीं होगा। और व्यापारियों के लिए दिन सामान्य है। निवेश आज नहीं करना है, निवेश से आपको नुकसान होगा। और किसी को धन उधार देने वाले थे तो बिल्कुल मैं मना कर देता हूं, उधार मत दीजिएगा। जीवन साथी की भावनाओं का जरा ख्याल रखिएगा, जीवन साथी की भावनाओं को समझिए और जीवन साथी के साथ समय व्यतीत करिए। प्रेम संबंध के लिए दिन सामान्य और विद्यार्थियों को आगे बढ़ने में सहयोग मिलेगा, शिक्षकों का सहयोग मिलेगा। और पाठ्यक्रम में कुछ अलग बदलाव करना चाहते हैं, ऑनलाइन पढ़ाई कर रहे हैं, बहुत बढ़िया। कोई परीक्षा इत्यादि आपने दे रखी थी, वहां सफलता मिलने वाली है। सेहत के मामले में कोई विशेष परेशानी नहीं है, सेहत आज आपका ठीक। वाहन चलाते समय जरा सावधान रहिएगा, चोट चपेट की घटना हो सकती है अगर असावधान रहें। आज संकट नाशन गणेश स्तोत्र का पाठ अथवा श्रवण आपके लिए फायदेमंद होगा। लकी अंक आपके लिए दो, लकी कलर आपके लिए आज पीला है। निवेश आप ना करें। तो प्रिय दर्शकों, यह था मेष से लेकर के मीन राशि पर्यंत प्रत्येक राशि के जातकों का पूरे दिन का हाल। अभी के लिए बस इतना ही, इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।